Hello friends, LGR study के इस महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आपको बता दें कि bihar board से मैट्रिक और इंटर का बोर्ड परीक्षा देने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए कोरोना के वैक्सीन लगाने से संबंधित एक महत्वपूर्ण खबर जो है निकल करके सामने आई आ रही है। जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट के माध्यम से पूछ भी रहे थे कि सर जो बच्चे वैक्सीन नहीं लगवाएंगे उसका क्या होगा और वैक्सीन जिसका नहीं लगेगा क्या उसको परीक्षा देने दिया जाएगा कि नहीं। तो इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आई है। ये आज का ही पेपर है और देख सकते हैं कि स्वास्थ्य विभाग का सभी डीएम व सिविल सर्जन को निर्देश जारी किया गया है कि मैट्रिक और इंटर के सभी परीक्षार्थियों को 26 जनवरी तक लगेगा टीका, यानी कि 26 जनवरी तक सभी विद्यार्थियों को जो है वैक्सीन लगा लेने की जो है जानकारी दे यहाँ पर दी गई है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब जो है 18 वर्ष से कम उम्र के जो भी लोग हैं उनको भी टीका दिया जा रहा है। देख सकते हैं कि 15 से 18 साल के जितने भी लोग हैं उनको भी, जो बच्चे हैं उनको भी अब जो है सुई दिया जा रहा है। कई कई जगहों पे तो ऐसा भी देखा गया कि 15 से कम साल भी है फिर भी उसको जो है वैक्सीन लगाया जा रहा है। तो यहाँ पर सीधी सीधी टारगेट ये बताया गया है कि 26 जनवरी तक सभी जो मैट्रिक और इंटर के जितने भी स्टूडेंट हैं उन लोग, उन बच्चों को टीका लगा लेने की जो है सलाह दी गई है। लेकिन इस पेपर में कहीं भी ये नहीं लिखा गया है कि जो बच्चे टीका नहीं लगवाएंगे, जो बच्चे वैक्सीन नहीं लगवाएंगे उनको जो है परीक्षा में नहीं बैठने दिया जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे जो पूछ रहे थे कि जो है सर जो टीका नहीं लगवाएंगे क्या उनको परीक्षा दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा, इससे रिलेटेड कोई भी बातें नहीं कही गई। और जहाँ तक हमारा मानना है कि ऐसा कोई भी नहीं बात है कि अगर टीका आप नहीं लगाते हैं तो आपको परीक्षा नहीं देने दिया जाएगा, परीक्षा देने दिया जाएगा। लेकिन अगर 26 जनवरी तक बोला है कि भाई लगा लो आप लोग, तो लगा लीजिए, क्या जाता है। अगर आप लोग का 15 से लेकर के अगर 18 से 15 से ज़्यादा उम्र है तो लगवा लीजिए, और लगा लेना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि कब ये क्या बोल दे bihar board उसके कोई गारंटी जो है नहीं है। और जिनको अगर मान लीजिए कि कोई बॉडी टेम्परेचर ज़्यादा उदा भी होता है, कुछ खांसी सर्दी भी होता है, तो ऐसा नहीं कि उनको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा, उनको एक अलग से पंडाल में बैठा करके एग्ज़ाम देने के लिए मौका दिया जाएगा, सभी बच्चों को एग्ज़ाम दिलवाया जाएगा। तो इसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो कुछ ही अपडेट है जो हम आपको बताने की जो है कोशिश कर रहे थे। आप लोग टीका लगवा लीजिए अगर आपके यहाँ उपलब्ध है, अगर कोई दिक्कत नहीं आता टीका लगवाने के बाद कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा तो टीका लगवा लीजिए। और मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर संस्कृत और मैथमेटिक्स का मेरा क्रैश कोर्स आप ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक जो है मिल जाएगा। ये कुछ महत्वपूर्ण जो है जानकारी था जो आपके कन्फ्यूजन को दूर कर सकता है। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलेंगे अगले वीडियो।